इस वक्त देश के लिए सबसे बड़ी खबर है अपने उन 41 मजदूरों के बारे में हालचाल जानना जो फंसे हुए हैं पिछले 17 दिनों से इस टनल के अंदर। लेकिन इस वक्त के लिए बड़ी खबर पहले आपको बता देता हूं कि यहां पर हलचल क्या है, तस्वीरों के माध्यम से आपको हलचल बताता हूं। देखिए, इस वक्त आपको टनल के बाहर करीबन आधा दर्जन एंबुलेंस यहां खड़ी हुई नजर आ रही हैं। अगर हम बात करते हैं, गिनते हैं तो 5 एंबुलेंस अभी हमको यहां पर टनल के बाहर नजर आ रही हैं, लेकिन 8 से 9 एंबुलेंस ऊपर वाले रास्ते पर भेजी गई हैं जिससे कि वो टर्न करके वापस आ सके। लीजिए, अब तक जो 14 एंबुलेंस जा चुकी थी और ये 15वीं एंबुलेंस ये यहां पर टनल के पास में पहुंच रही है। यानी कि साफ तौर पर यह इशारा है जो ABP news ने खबर ब्रेक की है सबसे पहले कि वो जिसका हम ब्रेकआउट का इंतजार कर रहे थे कि टनल पे इन मजदूरों तक पहुंचा जा सके, वो पहुंच गए हैं हम, क्योंकि अंदर से विक्ट्री साइन दिखाया गया, जय माता दी के नारे लगे, जनरल वीके सिंह दौड़ते हुए अंदर गए हैं। ये सब ABP news की खबर पर मोहर लगा रहे हैं और हम इसी वजह से इस खबर पर लगातार बने हुए हैं। तमाम जो और खबरें हैं, लेकिन हमारी कोशिश ये है क्योंकि देश के 41 मजदूरों की बात है। ये लीजिए, 15वीं नंबर की एंबुलेंस ये भी अंदर जा रही है, उसके पीछे 16 एंबुलेंस, 17 एंबुलेंस, लंबी कतार लगी हुई है। और ये जो घटनाक्रम है ये बता रहा है कि जिस बात का इंतजार हो रहा था वो घड़ी आ रही है। अब से कुछ मिनटों के अंदर ये तस्वीर महत्वपूर्ण होगी। ये संजय त्रिपाठी के पास चलते हैं, संजय त्रिपाठी के पास चलते हैं। संजय, ये जो एंबुलेंस, ये लीजिए, ये इस वक्त के लिए पहले बड़ी खबर, पहली एंबुलेंस टनल के गेट पर लगा दी गई है, पहली एंबुलेंस टनल के गेट पर लगा दी गई है। संभवतः इसको बैक करके अंदर ले जाने की तैयारी हो रही है। ये तस्वीरें अपने आप में महत्वपूर्ण। संजय, ये जो तस्वीरें अपने आप में काफी महत्वपूर्ण क्योंकि एंबुलेंस टनल के गेट तक पहुंच गई है। दीपक, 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 ये जो अपने आप में महत्वपूर्ण तस्वीरें, एंबुलेंस टनल के अंदर जा रही है, पहले एंबुलेंस टनल के अंदर जा रही है।
जी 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 अंकित, जिस तस्वीर का इंतजार 17 दिनों से हो रहा था वो तस्वीर आप देखिए। पहली एंबुलेंस को बैक करके ले जाया जा रहा है टनल के अंदर। ये तस्वीर देखिए, टनल एंबुलेंस के आने का सिलसिला लगातार से जारी था और अब पहली एंबुलेंस ये होगी जिसको अब सीधा अंदर ले जाया जाएगा। इसे बैक करके ले जाया जा रहा है क्योंकि अंदर काफी सारी मशीनें हैं, जैसे हमने कहा था कि ताकि एम्बुलेंस को जाने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो, उनको अलग अलग कर दिया गया था, उससे क्लियर पैसेज बनाया गया था और अब एम्बुलेंस वहां पर लगा दी गई है। और पीछे देखिए, उनके ठीक सामने देखिए, एक मेडिकल टीम अंदर गई है, एनडीआरएफ की टीम अंदर गई है जो प्राथमिक जांच करेगी और उसके बाद सबको एम्बुलेंस में ले जाया जाएगा। अब एम्बुलेंस धीरे धीरे पीछे पीछे अंदर जा रही है, टनल के भीतर जा रही है। यहां से करीबन 200 मीटर का फासला है जहां पर टनल बंद हो गई थी। 200 से 250 मीटर का फासला था, 60 मीटर पर मलबा था, यानी कि 200 मीटर इस एम्बुलेंस को पीछे जाना है और वहां पर होगा वो पहला व्यक्ति, वो पहला मजदूर जो पिछले 17 दिनों से वहां पर फंसा रहा। उसकी आप समझ सकते हैं क्या स्थिति होगी, क्या मनोस्थिति होगी जब वो बाहर आ रहा होगा। तो इस वक्त ये जानकारी और मिली है अंकित कि एनडीआरएफ की एक टुकड़ी को अंदर भेजा गया है, जिसमें से 1 से 2 लोग अंदर जाएंगे 41 लोगों के पास।
दीपक आप जो ये तस्वीरें दिखा रहे हैं, जानकारी दे रहे हैं, काफी महत्वपूर्ण है और आपने दर्शकों तक सबसे पहले जानकारी पहुंचाई है। संजय भी यहां पर मौजूद है। संजय, पहले एंबुलेंस अंदर चली गई है, डॉक्टर्स की टीम अंदर जा रही है, इशारा साफ है कि मजदूरों तक पहुंचने की कोशिश शुरू हो गई है।
देखिए अंकित, टनल खुल चुकी है। जो अंदर अधिकारी गए हैं, जो सर्वे की टीम गई है, उन्होंने हमें पुष्टि की है फोन पर कि टनल खुल चुकी है। अब एक एक करके मजदूरों को बाहर निकाला जाएगा। प्रायोरिटी उनको दी जाएगी जिनकी कुछ हालत खराब होगी, उनको सबसे पहले निकाला जाएगा और उसके बाद एक एक करके सभी 41 श्रमिकों को निकाला जाएगा। आपको दिखाता हूँ तस्वीर किस तरह से लगातार जो एम्बुलेंसेज हैं उनके आने का सिलसिला नहीं थम रहा। मैं सामने की ओर कहूँगा, उधर दिखाई।
संजय यहाँ पर जो तस्वीरें आप दिखा रहे हैं निश्चित तौर पर काफी महत्वपूर्ण है और क्योंकि हम लोग जहां पर हैं यहाँ पर नेटवर्क की भी दिक्कत आ रही है, लेकिन जो तस्वीरें आप बता रहे हैं ये अपने आप में बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि ये जो आपने अभी तस्वीर अभी आपने जो खबर साझा की है कि आधिकारिक तौर पर आपको अंदर से पुष्टि कर दी गई है अधिकारियों के द्वारा जो अंदर मौजूद है, तो ABP News पर आधिकारिक तौर पर संजय के मुताबिक पुष्टि कर दी गई है कि टनल बन गई है, पूरी रेस्क्यू ऑपरेशन का जो सबसे अहम हिस्सा था वो पूरा हो गया है और अब कोशिश है अंदर से बाहर लाने की उन मजदूरों को। और ये देखिए जो डॉक्टर्स की टीम है जो कि गेट पर खड़ी हुई थी वो अंदर चली गई है और ये बहुत बड़ी तस्वीर, बहुत जो है राहत की तस्वीर, बहुत सुखद तस्वीर, क्योंकि इस तस्वीर के लिए यकीन मानिए पिछले 400 घंटे से ज्यादा से इंतजार किया जा रहा था, क्योंकि हमारे देश के जो 41 मजदूर हैं जो एक तरीके से निर्माण का काम कर रहे हैं, देश के निर्माण का काम कर रहे हैं, वो अंदर फंसे हुए थे और उनका हालचाल जानने के लिए खुद प्रधानमंत्री लगातार, जो मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी, उनसे लगातार चर्चा कर रहे थे। लेकिन एक तस्वीर और, सेना के जवान जिनकी देखरेख में ये ऑपरेशन चल रहा था, सेना के जवान भी बाहर अब रुके हुए हैं क्योंकि उनको पता है कि उनका काफी हद तक जो रोल था वो पूरा हो गया है। वहीं जो एसडीआरएफ के जवान हैं, एक वो भी तस्वीर दिखा दीजिए कि एसडीआरएफ के जवान अब अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं, संभवतः उनको पूरी तरीके से तैयार होने रहने को कह दिया गया है। डॉक्टर्स की टीम अंदर पहुंच गई है और अगले कुछ मिनटों के अंदर मुमकिन है कि एसडीआरएफ के जवानों का आप अंदर मूवमेंट देखें। दीपक साथ में मौजूद है। दीपक,
और वेल्डिंग होना है, उसमें हमारा थ्रू होगा।
अच्छा,
So how much time?
नहीं, ऐसे नहीं बोल सकते, वेल्डिंग में 1-2 घंटे लगते हैं, उसके बाद हम बता पाएंगे आपको।
हाँ
लेकिन सर ड्रिल हो गया लास्ट पॉइंट तक?
नहीं, एक पाइप और पुश करना है ना, वेल्डिंग होके पुश करना है ना।
हाँ।
हाँ,
लेकिन ड्रिल तो हो गया होगा सर।
पाइप पहले
So sir, finally we can say कि आज पूरा ऑपरेशन हो
अच्छा अच्छा अच्छा, रुक जाओ यार।
Sir, sorry sir, आज पूरा ऑपरेशन हो जाएगा क्योंकि परिजन भी बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं।
sir finally कब तक यार? आज
What do we expect?
आज एक और पाइप हमें वेल्डिंग करना है।
हाँ
वेल्डिंग करके हम जो मक निकलेगा वो निकालेंगे और उसके बाद पुश करेंगे।
हाँ,
ठीक है,
तो इसमें और कितना लगभग समय लगेगा सर?
लगभग एक दो।
समय ऐसे नहीं बता सकते।
तो यहाँ पे बड़ी खबर, लगभग पूरा फासला।
तो देखिए साफ तौर पर ये वो एक्सपर्ट हैं जिनका ये कहना है कि अभी जो है एक पाइप को पुश करना है, लेकिन जो संजय को जानकारी मिली है उनके सूत्रों के हवाले से जो कुछ अधिकारी अंदर मौजूद हैं और जिस तरीके की यहाँ हलचल है, यकीन मानिए यहाँ की जो हलचल है पिछले जो 17 दिनों से हम लोग यहाँ पर मौजूद हैं, वो ऐसी हलचल है जो ये बता रही है कि अगर एक पाइप को भी पुश करना बाकी था तो इस तरीके से एंबुलेंस अंदर नहीं जाती, डॉक्टर अंदर नहीं जाते। तो संभवतः अभी ये अधिकारी हैं ये और जानकारी लेंगे, उसके बाद में जानकारी हो सकता है आधिकारिक तौर पर साझा की जाए। लेकिन ये जो तस्वीरें हैं यहां पर ये सब कुछ अपने आप बोल रही हैं। यहां पर डॉक्टर्स की टीम का अंदर जाना, एंबुलेंस का अंदर जाना, बेड्स का अंदर जाना, वो सब ये इशारा कर रहा है कि ब्रेक थ्रू हमको मिल गया है। ये इशारा जरूर कर रहा है, लेकिन फिर हम कह रहे हैं कि आधिकारिक जानकारी का हमको इंतजार है, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन यहां पर जो जानकारी मिल रही है वो यही है कि ब्रेक थ्रू मिला। दीपक, क्या कहा जाए कि वो ब्रेक थ्रू हमको मिल गया है या अभी हमको आधिकारिक जानकारी का इंतजार करना चाहिए?
बिल्कुल अंकित, ब्रेक थ्रू मिल चुका है। तस्वीरें हमने सामने से देखी हैं और दिखाई भी हैं। जहां पर ब्रेक थ्रू होता है वहां पर जयकारे लगते हैं, वहां पर गले मिला जाता है, वहां पर विक्ट्री का साइन दिखाया जाता है और यही वजह है कि तस्वीरें आप देख रहे हैं। हालांकि आधिकारिक तौर पर कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि जिसमें थोड़ा समय लगता है बताने में, लेकिन इतना साफ है कि ब्रेक थ्रू हो चुका है। एक एम्बुलेंस अभी आपके सामने अंदर गई है, ठीक अंदर चली गई है, जहां पर वहां पर ऑगर मशीन पुश करने का काम कर रही थी। बस अब इंतजार इस बात का है कि जो टीम अंदर जाएगी, एनडीआरएफ की टीम, उनके साथ डॉक्टर की एक टीम अंदर जाएगी, जहां पर 41 लोग फंसे हुए हैं, वहां पर यह चेकअप किया जाएगा कि पहले किसको बाहर भेजना है, क्योंकि पहले यह भी देखना होगा अंकित कि किसकी स्थिति क्या है, किसकी शारीरिक स्थिति, मानसिक स्थिति क्या है, उसको भांपते हुए, उसको देखते हुए, उसको जज करते हुए फिर उस शख्स को पहले बाहर भेजा जाएगा। बाहर भेजने का तरीका भी यह होगा कि एक स्ट्रेचर की मदद से उसमें एक एक मजदूर को लिटाया जाएगा, उसमें उसको सेट किया जाएगा, क्योंकि उसमें व्हील्स लगे हैं। दूसरी तरफ से जैसे कि हमने तस्वीरें दिखाई थी किस तरह से मलबा मैनुअली निकाला जा रहा है, उसी तरीके से रस्सियों के सहारे उसको बाहर की तरफ खींचा जाएगा और करीबन 1-1.5 मिनट का वक्त होगा जब एक शख्स पूरी ये 50।
दीपक संजय के पास में कोई बड़ी अपडेट आ रही है, बड़ी जानकारी आ रही है, तस्वीरें हैं। संजय, क्या वो तस्वीरें?
बिल्कुल देखिए, मेरे सोर्सेस का दावा है जो भीतर टनल के गए थे कि टनल खुल चुकी है, किसी भी वक्त मजदूरों को भीतर से लाए जाने का सिलसिला शुरू हो जाएगा, क्रम शुरू हो जाएगा। खुल चुकी है, यहाँ कतार लगी हुई है एम्बुलेंसेज जो एक के बाद एक भीतर जा रही हैं। ये सारे जो 41 श्रमिक हैं उनको लेकर के यहाँ से निकलेंगे और सीधे चिन्यालीसौड़ जहाँ पर स्पेशल वार्ड बनाया गया है वहाँ इन्हें पहुँचाया जाएगा। टनल के भीतर भी आप देखिए तस्वीरें, जो Medical की पूरी टीम है वो सारी की सारी भीतर पहुंच चुकी है। एंबुलेंस को भी भीतर लगा दिया गया है। एसडीआरएफ के और एनडीआरएफ के दोनों के जवान भीतर मुस्तैद हैं। सारा सामान अभी हमने देखा किस तरह से गद्दे से लेकर के बेड स्ट्रेचर सारा भीतर ले जाया गया। जैसा अंकित मैंने आपको पहले बताया कि जिन मजदूरों की तबीयत खराब होगी उनको सबसे पहले निकाला जाएगा, उसके बाद जो सामान्य होंगे एक एक करके क्रम शुरू किया जाएगा। और इस वक्त एक और तस्वीर खास आपको दिखाता हूं कि अब एसडीआरएफ की टीम जो खड़ी हुई है मौके पर वो अंदर मूव कर रही है और साथ ही साथ एनडीआरएफ की टीम जिसको ये रेस्क्यू ऑपरेशन भीतर जाकर के करना है वो अपने स्ट्रेचर्स को लेकर के तैयार हो गए हैं। अब उनको ग्रीन सिग्नल मिलते ही वो यहाँ से आगे मूव करेंगे। आप देख सकते हैं उनकी मुस्तैदी, किसी भी वक्त यहाँ से वो आगे बढ़ेंगे। और जो टनल जिसकी जानकारी हमें मिल रही है कि टनल पूरी तरह खुल चुकी है, पाइप अंदर जा चुका है, मजदूरों के पास तक ये पाइप पहुंच चुका है। अब उनको निकालने का क्रम शुरू होगा और यहाँ लगातार जो है जय भोलेनाथ और जय श्री राम के जयकारे लगने शुरू हो गए हैं। ये तस्वीरें खास है जिसका इंतज़ार पिछले 17 दिनों से किया जा रहा था।
बिल्कुल।
और अंकित, हम केवल मीडिया के लोग ही नहीं, यहाँ जो लगे हुए पुलिसकर्मी है वो
और ये लीजिए, ये बड़ी खबर यहां पर ये तस्वीरें, ये बड़ी खबर तस्वीरें हैं कि एनडीआरएफ की टीम का मूवमेंट हो गया है, एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीम का मूवमेंट हो गया है। ये लीजिए, ABP News ने जो खबर दी थी उस खबर पर मोहर लग गई है। भले ही अधिकारी का एक बयान आया था कि अभी हमको इंतजार करना होगा, जी नहीं, ABP News इसी वजह से लगातार अपने दर्शकों से कह रहा है कि आप हमारे साथ जुड़े रहिए, क्योंकि हर खबर सबसे पहले हम आपको बताएंगे। और ये देखिए, एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की जो ज्वाइंट टीम है उनका जो मूवमेंट हुआ है, हाथों में स्ट्रेचर्स है, हाथों में सीढ़ियां हैं, लैडर्स हैं, उसके अलावा हाथों में रस्सियां हैं, क्योंकि उस रस्सियों के सहारे स्ट्रेचर को खींचा जाएगा जो कि पाइप में भेजा जाएगा। ये लीजिए, इस वक्त के लिए ABP News पर सबसे बड़ी खबर कि वो ब्रेक थ्रू मिल गया है, टनल बन गई है, रेस्क्यू टनल बन गई है। मजदूरों तक पहुंचने के लिए एनडीआरएफ और एसडीआरएफ के जो जवान हैं वो आगे बढ़ रहे हैं और एसडीआरएफ के जो तमाम जवान हैं वो एक एक करके अब अंदर बढ़ रहे हैं। इस वक्त के लिए ये सबसे बड़ी खबर है। दोपहर में 1 बजे ABP News ने आपको बता दिया था कि किस तरीके से ब्रेक थ्रू हमको मिल रहा है। भले ही आधिकारिक तौर पर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस उस दौरान की गई, कहा गया थोड़ा सा वक्त बाकी है, लेकिन मेरे सहयोगी दीपक रावत और संजय त्रिपाठी दोनों ने ही इस बात की पुष्टि की कि भले ही आधिकारिक तौर पर ना बताया गया हो, लेकिन अंदर से जो सोर्सेज हैं, जो जानकार हैं अंदर, उन्होंने कंफर्म किया है कि हमको ब्रेक थ्रू मिल गया है, यानी रेस्क्यू टनल बन गई है। और तस्वीरों के माध्यम से ABP News पर हमने सबसे पहले बताया कि किस तरीके से ये रेस्क्यू टनल बनी है। अब एनडीआरएफ और एसडीआरएफ के जो जवान हैं वो अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। दीपक, संजय, आप दोनों लोगों को जो है उसके लिए धन्यवाद भी कि किस तरीके से आप लोगों ने जो जानकारी है दर्शकों तक पहुंचाई। दीपक, आपसे जानना चाहूंगा, एनडीआरएफ के जवान अंदर जाएंगे तो माना जाए कि अगले 1 घंटे के भीतर मजदूर बाहर निकलना शुरू हो सकते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल अंकित, और तस्वीर दिखाते हुए आपसे बात करते हैं। ये देखिए एनडीआरएफ एसडीआरएफ की टीम जो आप दिखा रहे थे, मैं ठीक सामने से दिखा रहा हूं। यहां पर एनडीआरएफ एसडीआरएफ की टीम के हाथ में रस्सियां हैं, कुर्सियां हैं, वो तमाम सामान हैं जिसके मदद से उनको अंदर से फंसे लोगों को एक एक करके बाहर निकालना है। एंबुलेंस जो अंदर गई थी वो धीरे धीरे बाहर आ रही है। ये कह नहीं सकता अभी पुख्ता तौर पर कि उसमें क्या कोई मजदूर हो सकता है, क्योंकि ये एंबुलेंस भेजी इसीलिए गई थी कि वहां पर जो मजदूर फंसे होंगे उनको निकाला जाएगा। लेकिन ये पहली एंबुलेंस है जो अंदर गई थी और अब वो बाहर निकल रही है। मैं जूम करके दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये बाहर निकली है, क्या इसमें कोई मजदूर हो सकता है? ये पुख्ता तौर पर नहीं कहा जा सकता, लेकिन ये पहली एम्बुलेंस है जो टनल के अंदर से बाहर निकली है और इसी तरीके से कई सारी एम्बुलेंस को बाहर निकाला जाना है। इसमें डॉक्टर्स की टीम भी अंदर गई थी, हो सकता है कि डॉक्टर की टीम को अंदर भेजा गया हो इसमें बैठाकर, ताकि वो वहां पर जांच कर सके। तो ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से लगातार एम्बुलेंस जा रही है।
और दीपक इस वक्त जो है एक और तस्वीर दिखा देते हैं कि एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीम अंदर पहुंचने लगी है।
और दूसरी तस्वीर आप देखिए।
अभी आप एम्बुलेंस का जिक्र कर रहे थे ना, संभवतः इसी वजह से एनडीआरएफ और एसडीआरएफ के जवान रुके हुए थे, जिससे कि जब वो एम्बुलेंस निकल जाए उसके बाद में उनको अंदर भेजा जाए। बाकायदा एक एक करके गिनती करके जो एनडीआरएफ के जो जवान है, जो प्रक्रिया है ना कि अंदर जो भी जा रहा है उसका नाम जो है नोट हो रहा है कि कौन है क्या है, इस वजह से उसी प्रक्रिया के पालन करते हुए तमाम लोगों को अंदर भेजा जा रहा है। एनडीआरएफ के जवान किस तरह से लाइन लगा के खड़े हुए हैं। संजय, ये जो तस्वीरें हैं जो ABP News ने अपने दर्शकों को बताया था आधे घंटे पहले ही कि ब्रेक थ्रू मिल गया है, भले ही आधिकारिक तौर पर नहीं कहा गया हो, लेकिन तस्वीरें सब बयां कर रही हैं कि ब्रेक थ्रू मिल चुका है।
तस्वीर भी बयां कर रहे हैं अंकित और सूत्र भी बयां कर रहे हैं। जो भीतर गए सूत्र हैं, जो टनल के पास मौजूद हैं, उनका ये दावा है कि ब्रेक थ्रू मिल चुका है, टनल खुल चुकी है। 17 दिन से जिस तस्वीर का इंतजार था वो अब कुछ ही पल में हमारे सामने होगी। और अब तस्वीरें आपको दिखाता हूँ किस तरह से जो भीतर की ओर एम्बुलेंसेज जा रही हैं। एनडीआरएफ के जवान लाइन में खड़े हुए हैं, लेकिन एसडीआरएफ के जवान सारे के सारे भीतर जा चुके हैं टनल के, और उनके ठीक पीछे आर्मी के जवान हैं। जैसा कि तय किया गया था कि इस रेस्क्यू ऑपरेशन में आर्मी की भी भूमिका होगी, तो आप पीछे की ओर देखिए, जो क्रेन खड़ी है उसके ठीक नीचे आर्मी के कई जवान खड़े हैं जो बारी बारी से भीतर जाएंगे। क्योंकि टनल में पहले से बहुत सारा सामान है, बहुत सारी मशीनरी मौजूद है, ऐसे में बहुत सारे लोगों के एक साथ खड़े होने की जगह नहीं है, इसलिए बहरहाल अभी रोका गया है।
और संजय आप जो तस्वीरों में बता रहे हैं उसी में एक तस्वीर और जोड़ देता हूं।
और जैसे जैसे टनल के भीतर
अब दूसरी एम्बुलेंस को अंदर भेजा जा रहा है, दूसरी एम्बुलेंस को अंदर भेजने की तैयारी हो रही है। तो देखिए, दीपक हो, संजय हो, मैं हो, हमारी कोशिश ये है कि हर वो तस्वीर आप तक पहुंचा सके। पहली एम्बुलेंस निकली, वो जो दीपक ने आपको बताया, संजय के अंदर अधिकारियों से बातचीत हुई जिन्होंने ऑफिशियली जो है संजय को ये कंफर्म कर दिया कि हाँ हमको ब्रेक थ्रू मिल गया है। भले ही जो बाहर एक दो जो एक्सपर्ट्स थे उनका ये कहना था अभी हमको इंतजार करना चाहिए, लेकिन जी नहीं, जो ABP News ने अपने दर्शकों को जानकारी दी दोपहर में करीबन 1 बजे कि हमको ब्रेक थ्रू मिल रहा है, ब्रेक थ्रू मिलने वाला है और ब्रेक थ्रू मिल गया, वो पूरी तरीके से सही साबित हुई। और अब ये देखिए, ये दूसरी एम्बुलेंस है जिसको जो है पीछे करके खड़ा कर दिया गया है और संभवतः अब ये पहली एम्बुलेंस होगी ये जो अब अंदर जाएगी, क्योंकि इस कड़ी में करीबन 1.5 दर्जन से ज्यादा एम्बुलेंस लगी हुई हैं और सब यहां पर आके खड़ी हो रही हैं। संजय, आप अपनी बात को पूरा कर सकते हैं जी।
जी, मैंने जैसे पहले आपसे कहा था अंकित की 41 एम्बुलेंसेज होंगी जिनके जरिए इन सारे के सारे श्रमिकों को यहाँ से निकाला जाएगा। मैं वो रास्ता दिखाता हूँ जिस तरफ जिसको वर्टिकल ड्रिलिंग की मशीनों को पहुँचाने के लिए बनाया गया था, लेकिन अब उसका इस्तेमाल एम्बुलेंसेज की पार्किंग के लिए किया जा रहा है। एक के बाद एक एम्बुलेंसेज पीछे खड़ी हुई हैं और जैसा कि आपने देखा,
संजय आपको 10 सेकंड के लिए और रोकूंगा। यहां पर नीरज खैरवाल अंदर से बाहर निकल के आए हैं, संभवतः आधिकारिक तौर पर ऐलान करें। नीचे जहां पर आप मौजूद हैं, मुमकिन है कि नीरज खैरवाल वहां पर पहुंच करके आधिकारिक तौर पर ऐलान करें। हमको इसका इंतजार करना होगा। नीरज खैरवाल जो लगातार अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके गए थे आधे घंटे पहले ही, आधे आधे घंटे के अंदर ही ये अंदर टनल से वापस निकल के आए हैं, तो मुमकिन है कि आधिकारिक तौर पर इसका जो है ऐलान किया जाए। और हमको अब जो संजय आप जहां पर मौजूद हैं, दीपक आप जहां पर मौजूद हैं, मुमकिन है कि अगले जो कुछ मिनटों में यहां पर आधिकारिक तौर पर जो है ऐलान किया जाए। संजय, आपसे एक जानकारी चाहूंगा, क्या मुख्यमंत्री के यहां आने का कोई प्लान की जानकारी?
देखिए, मुख्यमंत्री उत्तरकाशी में ही थे कल और सुबह आपदा प्रबंधन की एक कार्यशाला का उद्घाटन करने के लिए वो देहरादून गए थे। अभी हमारे सूत्र बता रहे हैं कि कुछ ही देर में मुख्यमंत्री का हेलीकॉप्टर देहरादून के जॉली ग्रांट से फिर से उड़ेगा और ये सीधा उत्तरकाशी पहुंचेगा, जिसके बाद मुख्यमंत्री टनल पर भी आ सकते हैं। अगर वो यहाँ नहीं आएंगे तो फिर चिन्यालीसौड़ में जो अस्पताल बनाया गया है वहाँ जा करके वो मजदूरों का हाल लेंगे। लेकिन ज़्यादा संभावना इस बात की जताई जा रही है कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी टनल पर पहुंचेंगे और इस रेस्क्यू ऑपरेशन का जिस तरह से अंत हुआ है, समाप्ति हुई है, उसके बाद यहां आए हुए मजदूरों से बात करेंगे। अभी तक हमने देखा जिस तरह से वो टनल में जाते थे दौरा करने, निरीक्षण करने, तो उन्होंने टेलीफोनिक वार्ता की है सारे श्रमिकों से, लेकिन अब उनसे साक्षात्कार मुख्यमंत्री करेंगे। लेकिन अभी तैयारियां जिस तरह की हैं वो तस्वीर आपके सामने है। लेकिन एक तस्वीर मैं और दिखाऊंगा कि लोगों की बेचैनी देखिए, यहाँ आसपास के रहने वाले जो लोग हैं उनकी बेचैनी भी देखिए, छतों पर चढ़े हुए हैं, पूरी तरह जमघट लगा हुआ है। वो तस्वीर वो देखना चाहते हैं, अपनी आंखों में कैद करना चाहते हैं जब श्रमिकों के निकलने का सिलसिला शुरू होगा। तो ये सारे लोग आसपास के रहने वाले हैं। हमने देखा किस तरह से ये लोग यहाँ पर आकर के प्रार्थना कर रहे थे।